Hello dear students, you are welcome to my YouTube channel Rashid Anjum sir junior foundation. अभी अपन सॉल्व करने वाले हैं एक्सरसाइज 2.1 यानी linear equation in one variable जो चैप्टर 2 है उसके Question Number 5 को यहाँ पे अपन सॉल्व करेंगे इस इक्वेशन को। तो मुझे पता है कि x के साथ यहाँ 6 मल्टीप्लाई में है, तो जब 6 आरएचएस में लेकर के जाएंगे तो वो डिवाइड में बनकर जाएगा। तो हम यहाँ पे और लिख लेते हैं, तो आपका ये x बचा रह जाएगा। और देखो कांस्टेंट को हम इधर लेकर के जा रहे हैं जो कि यहाँ पे x के साथ मल्टीप्लाई में, कोई साइन नहीं है, इसका मतलब कि वो मल्टीप्लाई में है। तो यहाँ 12 तो पहले से है वो रहेगा ही, उसमें कोई चेंजेस नहीं आएंगे। लेकिन आप 6 यहाँ पे मल्टीप्लाई के रिलेशन में है तो इधर आकर डिवाइड के रिलेशन में हो जाएगा। तो फाइनली जब आप x की वैल्यू को सॉल्व करोगे तो कितना आएगा, तो सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व होता है। Then आप कह डालोगे कि जो x की वैल्यू है वो एग्जैक्टली 2 हो जाएगी। तो फाइनली इस क्वेश्चन का जो एग्जैक्ट सॉल्यूशन है वो ये रहा। इसी तरीके के वीडियोस को पाने के लिए आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेंगे एंड वीडियो को भी लाइक कर देंगे। फिर मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट लेक्चर में। Okay bye, good night.